नेताओं और नगरपालिका के कर्मचारियों की लापरवाही की कीमत 6 वर्षिय अबनी चुका रही। जूलते समय तूटा जूला पैर की हड़ी तूटी। सर में लगी गंभीर चोट। महिंद्रगड के एक मात्र पाप चौदरी रणवीर सिंग उध्यान में जिम्मेदारों की लापरवाही के कारण आए दिन छोटे बच्चे जूलों से गिर कर घायल हो रही है। शुक्रवार देर शाम को शहर के मोहला सैनीपुरा निवासी छे वर्षिय अबनी जूला तूटने से उसके नीचे दबकर गंभीर रूप से घायल हो गई। गनीमत रही कि अबनी के पास खड़े उसके पापा ने गिरते जूले को हाथ से थाम लिया अन्यथा बड़ा हाधसा हो सकता था। इस समय घायल अबनी शहर के एक मिजी अस्पताल में उप्चाराधीन है। अबनी के ताउ बलदेव वो मौहला वासी मनीश राजपूत ने बताया कि अबनी के सिर में गंभीर चोट लगी है तथा आठ ठांके आये हैं। पैर की हड़ी तूटकर अलग हो गई। अब उसका ओपरेशन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि शुक्रवार को 6 साल की अबनी अपने पिता कृष्ण सैनी वा माता पूजा देवी के साथ शाम पांच बजे शहर के हुड़ा पाक में गए थे। वहाँ पर अबनी जूला जूलने लगी तो अचानक जूला तुटकर गिरने लगा। हालांकि कृष्ण कुमार ने हाथ से थामने का प्रयास किया लेकिन अबनी जूले के नीचे दब गई। गंबीर रूप से घायल अबनी को शीगरता से शहर के एक निजी अस्पताल में भरती कराया जहां उपचाराधीन है। लोगों की मांग है नगरपालिका के कर्मचारियों की लापरवाही के कारण ये हादसा हुआ है। इसके जिम्मेदारों के खिलाफ कारवाई की जाए। पाक में आए दिन जूले वह बच्चों के लिए लगाए गए उकरन तूटने से हादसे हो रही हैं। दो सप्ता पूर्व भी एक साइड का जूला तूटने से एक बच्चे को चोटे आई थी। वही अबनी के परिजनों का कहना है कि इसकी शिकायत उपायुक्त को सौपी जाएगी।